Good evening friends, welcome again. आज बात करेंगे Irritable Bowel Disease की। इसके क्या कारण होते हैं, कैसे लक्षण आते हैं, कैसे पहचानना और इसका इलाज कैसे करना है। ये काफ़ी कॉमन बीमारी, स्पेशली अगर इंडियंस की बात करें तो, जो डाइजेशन से संबंधित बीमारी होती है, जिसमें दर्द होना, पेट में मरोड़ होना, गैस बनना, कब्ज होना, दस्त लगना, इन सब समस्याओं में जो सबसे कॉमन बीमारी समझ में आती है इंडिया में वो Irritable Bowel Disease है। तो इसी के बारे में समझते हैं कि ये क्या है और कैसे होती है। तो सबसे पहले Irritable Bowel Disease की डेफिनेशन को समझते हैं कि हम इसको बोलते कब हैं। तो ये Irritable Bowel Disease एक तरीके से आसान भाषा में बोलना चाहूँ कि ये डायग्नोसिस ऑफ एक्सक्लूजन है। कहने का मतलब है कि अगर बड़ी आंत, छोटी आंत या पेट या लीवर या पैंक्रियाज में कोई समस्या नहीं है, फिर भी डाइजेशन से संबंधित समस्या आ रही है, जैसे कि दस्त होना, कब्ज होना, मरोड़ होना, उल्टी होना, जी मचलाना, तो उसको Irritable Bowel Disease की कैटेगरी में डाल दिया जाता है। मतलब पेशेंट्स के अंदर कोई ऑर्गेनाइज्ड लीजन नहीं है, मतलब ना तो कोई इन्फेक्शन है उनको, ना कोई इन्फ्लेमेशन है, ना कोई ट्यूमर है, ना कोई गठान है, ना पैंक्रियाटाइटिस है, ना गाल ब्लैडर में कोई पथरी है, ना लीवर में कोई दिक्कत है, ना कोई अल्सर है पेट के अंदर, ना कोई ट्यूमर है, ना कोई एंजाइम की डिफिशियंसी है, ना किसी तरह का कोई टीबी है, ना जीआरडी का इन्फेक्शन। मतलब पूरा जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो ठीक है, उसके बावजूद भी पेशेंट को समस्या है। कैसी समस्या है? मतलब पेट में मरोड़ रहती है, दस्त रहती है, गैस बनती है, पेट फूलता है, बार बार स्टूल पास करने का मन करता है, अर्जेंसी होती है, पास करने के बाद ऐसा लगता है कि पेट अभी खाली नहीं हुआ है, तो उसको बोलते हैं Irritable Bowel Disease, जो कि काफ़ी कॉमन प्रॉब्लम है। तो अब आप ये समझ गए होंगे कि एक तरीके का ये जब कोई बीमारी नहीं मिलती तो उसको बोला जाता है कि Irritable Bowel Disease हो गई है। वैसे जो इसकी डेफिनेशन है हम लोग मेडिकल टर्म में ये है कि अगर किसी पेशेंट को तीन महीने से ज़्यादा समय हो गया है, उनको कब्ज, दस्त, पेट में दर्द, मरोड़ की शिकायत है, तीन महीने से ज़्यादा से है और हफ्ते में कम से कम एक बार ये शिकायत होती है, तो उसको Irritable Bowel Disease बोल दिया जाता है। अब अगर इसके कारण की बात करें क्या कारण होता है, तो Irritable Bowel Disease का कोई पिन पॉइंट कारण नहीं है। इसमें जो मेडिकल साइंस में थ्योरी प्रपोज्ड है कि आंत के अंदर, जो बड़ी आंत के अंदर मांसपेशियां हैं, मसल्स फाइबर हैं, नर्व फाइबर है, उनमें इनकोऑर्डिनेटेड मूवमेंट है, मतलब कॉन्ट्रैक्शन बढ़ गया है, जिससे ये समस्या होती है। और इसका ये भी लिंक देखा गया है कि जो आंत के बैक्टीरिया हैं अगर उसमें डिस्टर्बेंस हो जाए, या कई बार किसी को इन्फ्लेमेशन वगैरह चलता रहता है या तनाव है, stress एंजाइटी की वजह से ये Irritable Bowel Disease होती है। मतलब कोई एक पिन पॉइंट कारण नहीं है, ये कारण सारे प्रपोज करे जाते हैं, इसलिए तो इसका इलाज कोई एक स्पेशल दवाई से नहीं हो पाता है। बहरहाल ये कारण हो गया। और लक्षण की बात करें तो ज़्यादातर पेशेंट्स को डाइजेशन से संबंधित दिक्कत आती है, ज़्यादा गैस बनना, पेट में दर्द होना, मरोड़ होना, कुछ लोगों को दस्त लगती है, कुछ लोगों को कब्ज होती है, कुछ लोगों को दोनों होता है। तो इस तरीके से क्लासीफाई किया जाता है कि जो Irritable Bowel Disease है वो कब्ज टाइप की है कि दस्त टाइप की है। दोनों का इलाज जो है थोड़ा सा डिफरेंट इसी बेसिस पे हो जाता है कि बेसिकली इसमें सिम्टम्स को ही ट्रीट करना रहता है। तो इसी तरीके के लक्षण आते हैं और कुछ पेशेंट्स रहते हैं उसमें मानसिक समस्याएं इस तरह के भी लक्षण देखने को मिलते हैं। अब आ जाते हैं डायग्नोसिस की कि इसको कैसे पता करें कि Irritable Bowel Disease है कि नहीं। तो जैसा कि मैंने शुरू में ही बताया कि ये डायग्नोसिस ऑफ एक्सक्लूजन है, मतलब ये किसी टेस्ट से नहीं पता चलता कि Irritable Bowel Disease है कि नहीं, बल्कि जब किसी को ये आंत संबंधी, डाइजेशन संबंधी दिक्कत होती है, स्टूल पास करने में दिक्कत होती है या ज़्यादा दस्त लगती है, पेट में मरोड़ होता है, गैस बनती है या उल्टी होती है, उस केसेस में बहुत सारी जांचें कराई जाती हैं ये देखने के लिए कि पेट की या आंत की कोई दूसरी समस्या तो नहीं हो गई। तो ये एक तरीके का जब कुछ बीमारी नहीं होती तब इसे बोला जाता है कि Irritable Bowel Disease है, मतलब ये डायग्नोसिस ऑफ एक्सक्लूजन है। तो क्या क्या जांचें करानी रहती हैं? स्टूल की जांच है जिसमें पैरासाइट दिखता है, आरबीसी दिखता है, पस्टिल दिखता है, Ct scan कराना है, एमआरआई कराना है, endoscopy की जांच है जो आंत के अंदर कैमरे से देखा जा सकता है। इसके अलावा Colonoscopy है, सिग्माइडोस्कोपी है, इसके अलावा लीवर की जांच है, पैंक्रियाज की जांच है, गाल ब्लैडर के अंदर सोनोग्राफी से पथरी वगैरह देखा जा सकता है। इसके अलावा कुछ एंटीबॉडी ब्लड में देखी जा सकती है, जैसे कि सीलियक डिजीज वगैरह में देखी जाती है। तो कहने का मतलब है ये चेक किया जाता है कि ये जो समस्या हो रही है, जो दस्त लग रही है, कब्ज हो रही है, पेट में दर्द मरोड़ है, उसका कोई कारण ऐसा तो नहीं है कि कोई लीजन हो, कोई ट्यूमर हो, कोई ग्रोथ हो, कोई पैंक्रियाज में दिक्कत हो, क्रोनिक पैंक्रियाटाइटिस हो, गाल ब्लैडर में पथरी हो, लीवर कमज़ोर हो, पेट के अंदर छाले पड़े हों, पेट में कोई पैरासाइट हो, टीबी हो, जियार्डिया हो, गैस्ट्रोएंटराइटिस वगैरह, ऐसा तो कुछ कारण नहीं है। तो वो सब अगर नहीं होता है तो Irritable Bowel Disease बोला जाता है। कहने का मतलब है कि किसी ये टेस्ट के द्वारा नहीं कंफर्म होता, बल्कि टेस्ट में जब कुछ नहीं होता तो इसको बोला जाता है Irritable Bowel Disease. इसलिए अच्छी बात इसमें क्या होती है कि इसमें पेशेंट्स को long term में कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं होता। मतलब इस बीमारी से क्या नुकसान हो सकता है अगर इसकी बात करें तो इस बीमारी से शरीर को कोई बड़ा नुकसान नहीं होता, सिर्फ दो ही समस्या आती है। एक तो आपकी दिनचर्या ख़राब होती है, काम प्रभावित होता है, काम करने जाओगे और सडन दस्त लग गया, डायरिया हो गया, पेट में दर्द हो गया, तो काफ़ी सारा एक तो ये समस्या आती है। दूसरा कि इसमें पेशेंट मानसिक रूप से बड़ा थक जाता है, उसको तनाव होती है, डिप्रेशन में चला जाता है, एंग्जाइटी वगैरह ये सब होती है। तो ये दो समस्या आती है। बाकी शरीर के अंदर ना तो कोई इससे इन्फ्लेमेशन बढ़ता है, ना कोई कैंसर हो जाता है, ना कोई न्यूट्रिशन की कमी होती है, ना कोई आंत में सूजन होती है, ना कोई आंत में कोई ऑब्स्ट्रक्शन हो जाता है, या शरीर में कोई और तरह की कोई समस्या नहीं आती। तो एक ये इसमें पॉजिटिव बात है। अब आ जाते हैं इसके इलाज को। अब जैसा कि मैंने बताया कि इसका कारण ही नहीं पता है तो हम इलाज क्या करेंगे, कोई ऐसी हमारे पास दवाई नहीं है जिसको देने से ये दे दें और ये हमेशा के लिए ठीक हो जाए। तो इसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट बात ये रहती है कि जो हल्के लक्षण होते हैं, जिनको माइल्ड केसेस बोल सकते हैं, उसमें खाने का मैनेजमेंट है, डाइट मैनेजमेंट और lifestyle modification, stress management. आपको खाने का चुनाव करना है कि आपको किस खाने से ये समस्या आती है। बेसिकली ट्रिगर फैक्टर्स बोला जाता है कि किस खाने से आपका ये पेट दर्द शुरू होता है, दस्त कब्ज शुरू होती है, उसको हटाना है। तो खाने का मैनेजमेंट हो गया। उसके अलावा एंग्जाइटी stress का मैनेजमेंट है, वो आप देखें कि आपको तनाव के क्या क्या कारण हो सकते हैं, उसको हटाने की कोशिश करें। योगा, मेडिटेशन या दूसरी चीज़ों से भी इसको हटाया जा सकता है। और लाइफ स्टाइल में बदलाव मतलब कि आपको दिनचर्या सही करना है, रात में आठ घंटे की नींद लें, बीस से पच्चीस मिनट एक्सरसाइज करें, खूब सारा पानी पिएं, खुश रहें, तो इससे हल्के केस तो इसी से ही मैनेज हो जाते हैं। इसमें जो खाना है उसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल होने वाला है, क्योंकि उसी से ये बीमारी शुरू होती है, उसी को कंट्रोल करने से बीमारी पे आराम मिलेगा। लेकिन ऐसे लोग जिनको मॉडरेट टू सीवियर किस्म का है, मतलब ज़्यादा समस्या है, काम प्रभावित हो रहा है, पेट में दर्द बहुत ज़्यादा रहता है, दस्त लग जाती है, कब्ज रहती है, तो ये डिपेंड करता है कि सीवियरिटी क्या, उसके लिए काफ़ी सारी दवाइयाँ हमारे पास हैं। दवाइयाँ कॉम्बिनेशन में ट्राई करी जाती हैं। मैं पहले ही बता देता हूँ कि ये जो दवाइयाँ ये सिम्टम्स को कंट्रोल करती हैं, ये दवाइयों से बीमारी ठीक नहीं होती, क्योर नहीं होती कि दवाई चली दो महीने चार महीने और ये बीमारी हमेशा के लिए ठीक हो गई। ये सीवियर केसेस में बीमारी में सिर्फ लक्षण जो है उसको कंट्रोल किया जाता है। तो जैसे कि अगर किसी को दर्द की शिकायत है तो दर्द की दवाई है, डाइसाइक्लोमिन है, ड्रोटावेरिन है और भी दूसरी दवाई हैं। जैसे किसी को अगर दस्त लग रही है तो दस्त दस्त की दवाई होती है, लोपिरामाइड वगैरह दस्त रोकने की वो दी जाती है। किसी को कब्ज की शिकायत है तो कब्ज से संबंधित काफ़ी तरह की दवाइयाँ जैसे कि लुबिप्रोस्टान है, ये कब्ज टाइप के जो IBS होगा उसमें दी जाती है। इसके अलावा ज़्यादातर केसेस में कुछ मानसिक दवाइयाँ भी ऐड कर दी जाती हैं जिससे कि डिप्रेशन एंग्जाइटी ना हो। तो काफ़ी तरह की ऐसी दवाइयाँ रहती हैं जो डिप्रेशन एंग्जाइटी को कंट्रोल करती है। उसमें एक क्लोरडाइजीपॉक्साइड प्रमुख है, क्लोरडाइजीपॉक्साइड और एक क्लिडेनियम, इन दो का कॉम्बिनेशन काफ़ी प्रचलन में है। अगर एलोपैथिक दवाइयाँ की बात करें तो क्लोरडाइजीपॉक्साइड जो stress, एंग्जाइटी, तनाव उसको कम करती है। इसके साथ में गैस की दवाइयाँ हैं जैसे कि पेंटाप्रोजाल वगैरह हो गया या उल्टी की दवाई है, रेनिटिडिन वगैरह हो गया। कुछ केसेस में प्रोबायोटिक वगैरह ट्राई करे जाते हैं। तो आंत के अंदर जिस तरीके भी दिक्कत है, आपको ज़्यादा गैस बन रही है तो गैस की दवा, मरोड़ है तो मरोड़ की दवा। कुछ केसेस में एंटीबायोटिक भी ट्राई करे जाते हैं। काफ़ी सारे लोग होते हैं जिनमें एंटीबायोटिक देने से भी आराम मिल जाता है। तो एक रिफाक्सिमिन है, रिफाक्सिमिन एंटीबायोटिक का भी रोल कुछ मरीजों में देखा गया है। तो इस तरीके से कॉम्बिनेशन ऑफ मेडिसिन रहती हैं जो कि लक्षण पे कंट्रोल करने के लिए ठीक रहता है। लेकिन इन दवाइयों से बीमारी क्योर करने में कोई मदद नहीं मिलेगी, मतलब हमेशा के लिए बीमारी नहीं ठीक हो जाएगी। उसके लिए तो आपको खाने में अपने ट्रिगर फैक्टर को आइडेंटिफाई करना है और जो मानसिक तनाव हो रहा है, जो इससे डर घबराहट बैठ गई है, डिप्रेशन में चले गए हैं, उससे उबरने का तरीका ढूंढना। उसके लिए दवाइयाँ भी हो सकती हैं और दूसरे भी तरीके हो सकते हैं। तो ये IBS जो Irritable Bowel Disease है, इसको कैसे ठीक करना है अब आप समझ गए होंगे। सबसे बड़ा रोल आपकी दिनचर्या का है, stress मैनेजमेंट का है और खाने का है। और इससे भी अगर किसी की कंट्रोल नहीं हो रही है तो उस केसेस में फिर कॉम्बिनेशन ऑफ मेडिसिन है जो कि गैस भी कम कर सकती है, मरोड़ भी कम कर सकती है। आपका गट फ्लोरा डिस्टर्बेंस है तो प्रोबायोटिक भी दिया जा सकता है।
गट की मोटिलिटी को भी कम किया जा सकता है, anti anxiety, anti depression medicine भी दी जा सकती है। और कब्ज की समस्या है तो ऐसी भी दवाई दे सकते हैं जो कि गट में सिक्रीशन बढ़ा दे या गट की मोटिलिटी को बढ़ा दे। तो इस तरह के अपने पास बहुत सारी दवाइयाँ हैं जो ट्राई करी जाती हैं और ज़्यादातर पेशेंट से आराम मिल भी जाता है। तो ये IBS से संबंधित जानकारी है, आपको हेल्पफुल होगी ऐसी उम्मीद करता हूँ। Thank you.